Sanjeev Kumar for ComTech Solution channel में मैं आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। आज मैं आपके सामने एक नया टॉपिक लेकर आया हूं और ये टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, जिसमें मैं आज आपको बताऊंगा कि फ़ोटो का बैकग्राउंड कैसे रिमूव करते हैं बिना किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन के। हमारा विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम हमको एक एप्लीकेशन प्रोवाइड करता है, जिस एप्लीकेशन का नाम है पेंट थ्री डी एप्लीकेशन। जब आप अपने विंडोज टेन ऑपरेटिंग सिस्टम को अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल किए होंगे तो ये एप्लीकेशन आपके सिस्टम में पहले से ही इंस्टॉल होके आ जाता है, जिसकी मदद से आप अपने फ़ोटो के बैकग्राउंड को बहुत ही आसानी से रिमूव कर सकते हैं। और अगर आपको फ़ोटोशॉप नहीं आता है या किसी ऑनलाइन पे आप जाके अपने फ़ोटो के बैकग्राउंड को रिमूव करने नहीं आता है तो आप इस एप्लीकेशन के माध्यम से बहुत ईजिली ही अपने फ़ोटो के बैकग्राउंड को रिमूव कर सकते हैं, वो भी बहुत कम टाइम में। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि कैसे किया जाता है। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट करिएगा और बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। और कमेंट आप करके ज़रूर बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसा लगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हम आ जाएंगे सर्च बॉक्स में और यहाँ टाइप करते हैं पेंट थ्री डी। तो देखिए यहाँ पे पेंट थ्री डी एप्लीकेशन आ गया है। हम इस पर क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे न्यू पे जाएंगे और न्यू पे जाने के बाद हमारे पास एक वाइट सा स्पेस आएगा। तो हमें यहाँ पे मेनू में जाना है और यहाँ से ओपन करना है। ओपन नहीं कर पाते हैं तो हम ब्राउज ब्राउज में जाएंगे और ब्राउज में जाने के बाद हमारे पास ये डेस्कटॉप पे एक फ़ोटो है, इस फोटो को हम यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। अब इस फोटो का जो पीछे का बैकग्राउंड है ना, ये जो बैकग्राउंड आपको दिख रहा है, इस बैकग्राउंड को हमें नहीं चाहिए, क्योंकि यहाँ पे देखिए शैडो इफेक्ट दिखा रहा है, तो इससे इस फोटो का जो बैकग्राउंड है वो मैच नहीं कर रहा है। तो हमें क्या करना है, इसको रिमूव करना है। तो कैसे रिमूव करते हैं, तो इस फोटो को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे एक टूल या एक ऑप्शन मिलेगा जिसको बोलते हैं मैग्नेट सेलेक्ट, ठीक है। मैजिक सेलेक्ट पे जाएंगे तो ये क्या करेगा, डिफरेंट छोटे छोटे नोड्स में हमारे फोटो को सिलेक्ट कर लेगा, पूरे फोटो को क्या करेगा, सिलेक्ट कर लेगा। सिलेक्ट करने के बाद हमें यहाँ पे राइट साइड में एक ऑप्शन आएगा नेक्स्ट का, हम इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ देखिए फोटो पहले से सिलेक्ट हो गया। तो हम यहाँ पे रिमूव पे जाएंगे और इसको क्या करेंगे, यहाँ ऐड पे जाएंगे। देखिए पूरा फोटो मेरा नहीं सेलेक्ट हुआ तो हम इसको थोड़ा सा बाहर करेंगे। तो ये देखिए मेरा फोटो सेलेक्ट हो गया, ठीक। अब सेलेक्ट होने के बाद सेलेक्ट होने के बाद मेरा फोटो इस तरीके से मुझे दिखाई दे रहा है। अब देखिए आपको लग रहा है कि आपके पास कोई बैकग्राउंड है, तो आप इसको बस क्या करिए, यहाँ पे सिंपल सा डन कर दीजिए। जैसे ही डन करेंगे आप देखेंगे कि आपका फोटो आपके फ्रेम से रिमूव हो गया है और इसको उठाएंगे तो आपका फोटो का फ्रेम का जो पीछे का हिस्सा रहेगा वो पूरा ऐसे ही दिखेगा और आपका फोटो अलग हो गया है। अब आप इस फोटो को कहीं भी ले जाना चाहते हैं तो आप उसको आसानी से उस पर ले जाकर रख सकते हैं। जैसे हम यहाँ पे एम एस वर्ड ऑन कर लेते हैं।
M S Word application on कर लेते हैं और इस फोटो को मुझे उस पर ले जाना है, तो हम इस पर सेलेक्ट करेंगे और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से उसको कॉपी करेंगे, ठीक है। और कॉपी करने के बाद एम एस एप्लीकेशन पे जाएंगे और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। तो ये देखिए विदाउट रिमूव मेरे सिस्टम पे क्या हो गया, ये फोटो आ गया। अब इसकी साइज़ को आप छोटा करना चाहें तो छोटा कर सकते हैं, बड़ा करना चाहें तो बड़ा भी कर सकते हैं। ये बिना बैकग्राउंड के आपका फ़ोटो आपके सिस्टम पे आ गया, ठीक है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो नीचे कमेंट बॉक्स में करके आप लाइक बटन दबा दीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये वीडियो पसंद आया। धन्यवाद।